हाई वेलकम तु वियर लेर्नस में रचना हम आपके लिए ओनलाइन डिजन शुरू करें जिसमें क्लास्टान मैट्स के सारे चैप्टेस रेगुलर अप्लोड करेंगे रेगुलर अप्डेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल बटन दबाएं एक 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 जामपल से समझते हैं कि 12 के फैक्टर होता है 1, 2, 3, 4, 6, 12 यहां देखिए 12 के यह जितने फैक्टर हैं यह फैक्टर या तो 12 के बराबर है या 12 से छोटे हैं so factors are less than or equal to the given number यहां जो number बराबर है 12 का वो है 12 बाकी सारे factors छोटे हैं similarly जो multiples of a number is greater than or equal to that number for example यदि मैं 6 के multiples देखते हैं तो 6 के multiples होते हैं 6, 12, 18 and so on यह देखिए इसके जो multiples हैं या तो बराबर है number के या उससे बढ़े हैं यहां बराबर कौन सा है 6 इसके बराबर हैं बाकी remaining जितने multiples है 6 के देखिए वो number से बढ़े हैं इसी चीज को यह एक important point है if factor is smaller than or equal to the number and multiple is greater than or equal to the number इसी को हम यहां use करेंगे देखिए for example यदि है मेरे 2 या 2 से चादा numbers मुझे given numbers हैं उसका मुझे HCF निकालना है और question पढ़के हमें समझ में आ जाता है कि इसका जो result होगा या बड़ा होगा in case जो result है वो smaller है तब आप समझ जाएगा smaller है तो smaller का case में given numbers से यदि मेरे result smaller है इसका मतलब वो HCF होगा और यदि मेरे result निकलने वाला है वो the given numbers है उससे बड़ा है तब आप समझ जाएगा यह multiple का case है और यहां हमें result if greater ऐसे case में यह LCM का case बन जाता है उसमें हम LCM योज़ करेंगे देखिए इसको जरा हम समझते हैं एक हम example वही लेते हैं देखिए हमने यह exercise 1.1 में यह HCF का problem solve किया था इसमें था कि an army contingent of 616 members is to march behind an army band of 32 members in a parrot देखिए number of members कितने है पहले case में 616 है और यह 616 और 32 members है और इसमें हमारा है कि यह दोनों group को divide करना है इसका मतलब जो result आएगा वो इन जो given numbers से छोटा आएगा since यह given numbers से छोटा आएगा इसका मतलब यह HCF का case हो जाता है यह हम HCF apply करेंगे देखिए result क्या है यह देखिए result smaller है result smaller है सो यह HCF हो गया है तो चलिए अभी एक और हम solve करते हैं देखते हैं कि we will apply LCM or HCF now this is the seventh question and this is a word problem there is a circular path around a sports field इसके sports field के चारों और एक circular path बना हुआ है so this is the path circular path sonia takes 18 minutes to drive one round of the field sonia को 18 minutes लगते हैं एक circle पूरा करने में एक round पूरा करने में चलिए यह हम मान लेते हैं sonia का circle है sonia red so this is 18 minutes उसको लगते हैं while Ravi takes 12 minutes for the same इसी circular path को complete करने में circle को complete करने में Ravi को लगते हैं 12 minutes suppose they both start at the same point and at the same time suppose यह दोनो इस point से start करते हैं और इसी point पर आके वापस खतम कर रहे हैं यह गोल एक round circle हो रहा है यहां से start कर रहे हैं same time same point and go in the same direction यह भी दिया गया है कि इन दोनों का direction भी एक है suppose यह दोनों इस direction में move कर रहे हैं after how many minutes they will meet again at the starting point देखिए एक circle में तो यह दोनों एक round में ते दोनों नहीं मिलेंगे देखिए दोनों की speed अलग है Sonia की speed है Sonia 18 minutes में complete कर लिया Ravie 12 minutes में complete कर रहा है इसका मतलब इनको कुछ rounds लगेंगे तब जाके यह वापस इस starting point पर वापस मिलेंगे तो चलिए इसको हम तेरा ऐसे संभजते हैं यह इनका time journey है और यह Sonia का है और यह Ravie का है और Sonia को 18 minutes लग रहे हैं एक round complete करने में next round complete करने में इसको वापस 18 minutes लगेंगे फिर एक round यह complete करेगे हर एक हर एक complete round यहां देखिए multiple of 18 है similarly Ravie के case में भी इसको हर round complete करने में 12 minutes लगेंगे यह पहला round complete किया देन अगेन एक round complete किया वो भी 12 minutes इसका मनें यह जो है यह सारे complete rounds जो है यह 12 minutes के Ravie के case में हर complete round 12 minutes का है अब suppose Sonia X time में for example कोई भी time में ले लेती हूं कहीं भी जैसे X time में Sonia ने एक round complete किया और suppose उसी वकत उसी वकत Ravie का भी यह वही वह round complete कर रहा है अब देखिए Sonia के angle से देखिए हर complete round एक multiple है 18 का अब यह दी दोनों यहां मिल रहे हैं इसका मतलब X क्या हो गया X is the multiple of 18 X is also the multiple of 12 इसका मतलब X is the common multiple of both 12 and 18 अब देखिए इस से पहले इन लोग और कोई common multiple 18 और 12 का नहीं हैं तो X will be the least common multiple of 18 and 12 आये इसको हम solve करते हैं तो अब है कि after how many minute they will meet again at the starting point अब यह starting point है इनका और यह least common multiple है तो यह हो गया हमारा L. C. M. of 18 and 12 18 को मैं तो चार्ता हुग करते हूं so this is 2 times 9 again 3 times this is 3 and 12 का यह हो गया हूं तो चार्ता हुग करते हूं so this is 2 times this is 6 again 2 times this is 3 so prime factorization 12 का हो गया 2 square into 3 and 18 ka ho gya 2 into 3 square. Now LCM of 18 and 12 is equals to LCM में हम क्या लेखते हैं? हम लेखते हैं सारे prime factors. सारे prime factors इसमें कौन-कौन से हैं? 2 और 3. अब हम इसमें क्या लेंगे? greatest power. तो greatest power 2 की 2 है और 3 की 2 है. So this is equals to 36. So after how many minutes, they will meet again at the starting point. So they will meet again at the starting point after 36 minutes. Answer. अब यहां देखिये, एक दूसरे तरीके से हम question देखते ही, इसको समझ सकते थे कि यह LCM का है. देखिये, Sonia को और Ravi को दोनों को circle complete करने में, given time देखिये कितना दिया हुआ है? given time है 18 और दूसरे case में दिया हुआ है 12. दोनों एक round में तो मिलना ही सकेंगे, इसका मतलब जो result निकलेगा वो 18 और 12 से बड़ा होगा. So obviously इसमें LCM का case होगा. आई याद देखते हैं आज के सवाल, आप जल्दे से comment में इनके reply करें, moreover हमारे चैनल को subscribe करके notification bell बटन दबाएं, so that आपको हमारे वीडियो के updates मिलते रहें. So आज के लिए यही तक, see you in the next class. Thank you.